हेलो स्टूडेंट, सभी बच्चों की मांग के अनुसार मैंने पेपर को इंग्लिश मीडियम के साथ साथ हिंदी मीडियम में भी बनाया है और हर साल बनाता हूं पेपर। और मेरे बनाए गए 5 पेपर में से 90% क्वेश्चन आते हैं। अगर आप 5 पेपर तैयार कर लोगे तो आपके इजीली मैथ में 90% आ जाएंगे। क्वेश्चन को नहीं रटना है, क्वेश्चन की लैंग्वेज का यूज करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करना है। नंबरों को कभी न कभी रटना नहीं। ऐसा नहीं कि मैंने क्वेश्चन दे दिया सम ऑफ जीरोज़ और आगे वाला क्वेश्चन चेंज हो गया वहाँ पर, तो उसका कोई गारंटी नहीं है। जैसे मैंने लिखा सम ऑफ जीरोज़ तो सम ऑफ जीरो आएगा, प्रोडक्ट ऑफ जीरो तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो आएगा। अब यहाँ ऑड नंबर है तो यहाँ पर एम की जगह क्यू भी लिखा हुआ आ सकता है, एन भी लिखा हुआ आ सकता है। तो हमें क्या करना है, लैंग्वेज पर ध्यान देना है, ना कि हमें नंबरों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, क्योंकि नंबर्स डिजिट चेंज होते रहते हैं लेकिन उसकी जो लैंग्वेज है क्वेश्चन की वो सेम रहती है। तो हमें ज़्यादातर मैथ्स में अगर अच्छे नंबर लाने हैं ना, तो क्वेश्चन की लैंग्वेज पर ज़्यादा ध्यान रखो कि वो क्या पूछ रहा है आपसे। तो मैंने यहाँ पर ये पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन टोटली 12 क्वेश्चन आएंगे, वो भी एमसीक्यू आएंगे। और टाइम जो है वो बहुत कम है, 2 घंटे 45 मिनट का टाइम है। तो जितना हो सके छोटे क्वेश्चनों को जल्दी से जल्दी करने की ट्राई करना है, 1 मिनट के अंदर अंदर सॉल्व करने का ट्राई करना है। कुछ क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे जो 10 सेकंड में हो जाएंगे देखते ही, जैसे कौन सा एपी में है कौन सा नहीं है। जैसे ये वाला रेडियस दे रखा है सबसे बड़ी जीवा, तो इसका मतलब क्या हो गया, अभी आपके व्यास बताना है, डबल होता है। तो कुछ क्वेश्चन आपको 10 सेकंड में हो जाएंगे। तो आपको ट्राई करना है कि एवरेज एक क्वेश्चन को 1 मिनट में करो जो छोटे क्वेश्चन है। जैसे यहाँ पर क्षैतिज रेखा क्या कहलाती है, मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन, कट लाइन क्या कहलाती है, तो आपको जो आता है फटाफट लिख दिया। यहाँ पर भी ऐसा ही है, 4 5 दे रखा है, 10 का मान बताना है, 3 4 5 का पेयर होता है तो बी बाई बी कर सकते हो आप, 4/3 कर देंगे, फटाफट आ जाएगा आंसर। यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन जहाँ पर देखो ये 10 और 80 90 होता है, कट जाएगा, 75 और 15 90 होता है, कट जाएगा। अब पीछे बस 10 30 बचा है, उसका वैल्यू क्या होता है 1/√3। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बिल्कुल ईजी है, तो आपको थोड़ा ध्यान देना है। तो 12 MCQ आएंगे टोटली। उसके बाद है आपके फिल इन the blank है, तो आपको बताना है कि अगला नंबर क्या आने वाला है। जितना हो सके आपको जल्दी ट्राई करने की कोशिश करना है। ये है भाई आपका ये पेपर। इस बार मैंने हिंदी मीडियम में भी टाइप किया है, दोनों ही लैंग्वेज में आपको मिल जाएगा। ये दे रखा है कोऑर्डिनेट ऑफ ओरिजिन क्या होता है, 10 का वैल्यू दे रखा है, साइन माइनस कॉस का वैल्यू क्या होगा, बहुलक दे रखा है तो बताओ एक्स का वैल्यू क्या होगा।
यहाँ पर देख लीजिए ये नंबर दे रखा है, इसका हमें डेसिमल एक्सटेंशन लिखना है आपको। ये क्वेश्चन के अंदर अगर आपका एक शून्यांक दे रखा है तो के का मान क्या होगा। ये क्वेश्चन दे रखा है, इसके अंदर आपको बताना है सी का वैल्यू क्या होगा। तो ये सारे क्वेश्चन मैंने लिए हैं। कम से कम आपको उसके लिए 5 पेपर को अच्छे से तैयार करना होगा। जब तक आप 5 पेपर तैयार नहीं करोगे आपके अच्छे नंबर आने वाले नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। यूक्लिड से HCF find करना, ये ग्रुप दे रखा उसकी आपको मीन मीडियन फाइंड करना, सिक्का उछाला चित्र ज्ञात करना। अभी चित्र लिखा हुआ है तो पट भी आ सकता है, ये क्वेश्चन दे रखा है। अगला है अभी आपके ये 7th question, इसमें ये 1/x minus 1/x minus 2 equal to 3 है, तो बताओ किसके मूल ज्ञात करो, रूट ज्ञात करना। ये आपकी AP दे रखे, इसके अगले दो पद क्या करने हैं आपको ज्ञात करने हैं। अगले में 11 टर्म दे रखा है, 16 दे रखा है, 31 फाइंड करना है। और यहाँ पर कोई साइड दे रखी है उसको 3:2 में बांटना है। रेशो चेंज हो सकता है, नंबर चेंज हो सकता है, क्वेश्चन की लैंग्वेज के भी चेंज नहीं होती है, लैंग्वेज पर ध्यान देना है। तो यहाँ पर दोनों टेंजेंट के बीच में एंगल आए 70 डिग्री, आपको कोई ज़रूरी नहीं 70 आया, 60 भी लिखा हुआ आ सकता है। फाइंड the value, हमें इसका वैल्यू फाइंड करना है। यहाँ पर 10 60 10 45 कुछ भी आ सकता है। आपको लैंग्वेज पर ध्यान देकर क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ये क्वेश्चन ओनली टेबल से होगा, टेबल याद है, कोई भी नंबर है रखो, वैल्यू पुट करो, आ जाएगा। ऐसे यहाँ पर ये देख cos 45 upon sec 30 plus cosec 30 का वैल्यू क्या होगा बताना है। अब यहाँ पर आपके मीन दे रखा है तो एफ का वैल्यू क्या होगा हमें बताना है। इस क्वेश्चन में आपके ग्रुप दे रखा है, हमें तोरण खींचना है, मतलब ऑग्यू बनाना है। इस क्वेश्चन के अंदर हमें ताश के पत्तों का क्वेश्चन दे रखा है, तो बताना है हमें इसमें प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है, प्रायिकता ज्ञात करनी है। दोनों में से कोई एक क्वेश्चन करना है। 17वां क्वेश्चन दे रखा है, 18वें में भी दो क्वेश्चन दे रखे हैं, दोनों में से कोई एक आपको करना है। फिर आपके दे रखा है 19वां क्वेश्चन दे रखा है, 19वें में दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में करना है। और यहाँ पर आपको माध्य या मध्य का दोनों में से कोई एक करना है। और माध्य के लिए 3 मेथड है, कोई भी आपसे एग्जाम पूछ रहे हैं आपको तीनों ही तरीके अच्छे से आना चाहिए। फिर है अभी आपका ग्राफ दे रखा है तो ग्राफ आपको अच्छे से आना चाहिए। दो ग्राफ दे रखे हैं, ग्राफ आपको अच्छे से तैयार करना आना चाहिए और त्रिभुजाकार चित्र भी इसमें बनाना चाहेंगे तो वो भी आपको आना चाहिए। दो क्वेश्चन दे रखे हैं, दोनों ही आपको अच्छे से आने चाहिए। फिर है आपके त्रिभुज बनाना, उसका संगत त्रिभुज भी बनाना है आपको, इसकी भुजाएं 2/3 भी हो सकती है और 5/4 भी हो सकती है, छोटी भुजा भी आ सकती है, बड़ी भुजा भी। ये तो दोनों में से कोई भी एक आपके एग्जाम में वहाँ पर आएगा तो आपको उसे ट्राई करना है। फिर यहाँ पर मध्य का और बहुलक में से जो आपको अच्छा लगे वो वाला आप यहाँ पर ज्ञात कर सकते हो। क्वेश्चन दो दो है मिक्स, मैंने अलग अलग नहीं बनाए हैं, एक ही क्वेश्चन में दोनों लिख दिए मैंने। या तो मध्य का ज्ञात करो या फिर बहुलक ज्ञात करो।
इनकी प्रैक्टिस करनी है, लैंग्वेज पर ध्यान देना है, नंबर पर डिजिट पर ध्यान नहीं देना। जैसे ये क्वेश्चन है, यहाँ पर आपके ग्रुप्स अलग भी हो सकते हैं, हमें बस फाइंड करना अच्छे से आना चाहिए। प्रूव करना है तो आपको हर पेपर मिलेंगे, कम से कम आपको 5 पेपर ट्राई करने हैं, तब जाके आपके अच्छे नंबर आएंगे। मैंने जो पेपर दिया है उसमें काफ़ी क्वेश्चन मिस है, तो वो अगले वाले पेपर में आ जाएंगे। 5 पेपर है जो आपको हर 2-3 दिन के अंदर आपको मिलते रहेंगे, और ये इंग्लिश मीडियम में भी मिलेंगे और हिंदी मीडियम दोनों ही लैंग्वेज में लिखे होंगे, ताकि आपको पढ़ने में थोड़ा आसानी रहे। तो मैंने दोनों ही लैंग्वेज में, और किसी को कोई क्वेश्चन में डाउट हो, कोई मिसप्रिंट छपा हुआ है तो आप कमेंट करना, मैं उस क्वेश्चन को सही करने की ट्राई करूँगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।